काल देव दशानन रावण स्वाम तुमसे युद्ध करने आया है काल देव साधना में है और उनकी साधना में कोई विगने नहीं डाल सकता खाताचर तुम्हें ये भी आभास नहीं कि दशानन रावण कौन है बावण गो ऩअ पिष्टान सबसाट how about how delicious आडराण इस से क्थाट आँड़ोमम उजममम ओममममम हुड़्त संनग थेरो लंकेश क्या चाहते हो मृत्यू की देवी को लंकेश दशानन का अभिवादन मृत्यू से पहले मृत्यू देवी के दर्शन? सभाग्य है मेरा जिसे तुम अपना सभाग्य समझ रहे हो वो तुमारा दुर्भाग्य है यदि अपना कल्यान चाहते हो तो लंका लोड़ जाओ लंकेश मैं जिस सुद्धेश्य से यहां आया हूँ उसकी पूर्ती करे बिना मैं लंका वापस नहीं जाऊंगा मृत्यू की देवी मुझे मेरा बान चाहिए मृत्यू का बान इसके लिए तुम्हे मेरे हाथो अकाल मरना होगा तुने मेरे अस्त्रों का तो अंत कर दिया अब मेरा अंत करके दिया तुम्हारी मनो कामना मैं अभी पूर्ण किये देती हूँ रुख जाइए मृत्यू की देवी आप प्रजापती ब्रह्मदेव का बर्दान खंडित नहीं कर सकती रावन को ब्रह्मदेव का बर्दान है तुम अपना कार्यतो पूर्ण ना कर सकें मृत्यू की देवी परंतु मेरा कार्यतो पूरा करो मेरा बांग दो तुम केवल अपना बाण ले जाकर क्या करोगे क्या केवल स्वयम ही जीवित रहोगे अपने समस्त परिवार के मृत्यू बान लेते जाओ हुआखा हुआपा हुआपा हुआभा हुआ तुमelectो अपने आपने है किन्तू उस नारायन के नर्के अफ़तार का क्या करोगे जो तुम्हारे अंत के लिए अफ़तरित हुए है उस वानर का क्या करोगे जो प्रती दिन तुम्हारे राक्षसों का अंत करेगा और उस मृत्यू योग का क्या करोगे जो नव ग्रह तुम्हारी कुंडली में बना रहे है जो मृत्यू की देवी से स्वयम, अपना मृत्यू बाण छीन सकता है, वोत अशानन लंकेश, रावण, ग्राहों को भी अपना अनुसार संचालिद कर सकता है। स्वामी, लंकेश अनर्थ करने पर तुला है, वो आपका परमभक्त है, आप ही कुछ कीजिए। देवी, लंकेश जो कर रहा है, उससे उसके पापों का ही घड़ा भर रहा है। किन्तु स्वामी, उसके इस कृत्य से एक जगत में उदल पुदल मच सकती है। तनाना महादेव, तनाना माते। क्या हुआ देवर्शी, आप भी इन देताओं की भाती चिंतित दिखाई दे रहे हैं। महादेव, आप से तो कुछ भी छुपा नहीं है। रावन की निर्ने को लेकर ही ये सारे देता चिंतित है। और मैं भी चिंता में हूँ, कि जगत का क्या होगा। कोई भी देवता उसे रोगने में समर्थ नहीं है। ब्रह्मदेव के वर्दान का मान तो सब को रखना ही पड़ेगा देवर्शी। इसलिए सब विवश है। विश्नु देव का रामा अफ्तार भी हो चुका है। किंतु वो भी समय से पूर्व रामर का वद नहीं कर सकते। अनुमान भी तो रोख सकते हैं रामन को। अनुमान को भी तो। उन्हीं देवताओं से वर्दान मिले हैं। जिन से रामन अवद्ध है। वो कैसे रामन को पूर्व तया रोख पाएगा। प्रभू कुछ तो उपाय करना ही होगा। अनिता असमे ही प्रल्य मचा देगा रावन। देवर्शी। आप तो महाग्यानी है। आप ही कोई उपाय सुझाइए न। प्रभू। रावन की शक्ति के समक्ष कोई भी शक्ति तिक नहीं सकती है। मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। देवर्शी। आप स्वर्ग्यानी है। किन्तु मेरे मुख्ष से सुनने की इच्छा है। तो सुनिए। आदी शक्ति, महाशक्ति, सबसे बड़ी शक्ति वो है। जो स्रजन करती है। जगत को प्रले से बचाने के लिए हनुमान को डेवियों के वर्दानों की अवशक्ता है। नारायन, नारायन। अब मुझे आग्यादे। तरना महादेब, तरना माते। हा चुमान लाराख करार तरना में नाराख कि मुझे लिए रहा प्रले रहाराब झालता है। हिए six विए Ţव्से भुमान। जखलता है। तरना मान। सखा मुझे बहुत भूग लगी है और यहाँ पर कोई भी नहीं है चलो हम ही देखते हैं कि कोई फल या मिश्ठान है भी या नहीं अब तो मा भी लडू नहीं बनाती है चलो सखा धूंटे है अरे सखा इसे तो पका कर खाते हैं कोई फल या मिश्ठान हो तो ढूलो यह रहा फल अरे सखा तुम रहने दो मुझे फल मिल गया है आरायल नारायल प्रणाम देवर्शी भूग अभी तक शान्त नहीं होई है अनुमान भूग तो प्रती दिन लगती है ना मैं कोई उपाय बताऊं नहीं नहीं आप तो रहने ही दीजे आपके उपायने कैसा उथल पुथल मचाय था अनुभव कर चुका हूँ है ना सखा किन्तु हनुमान ये भूल गए कि उसी उपायने तुम्हें कितने वर्दान दिलाए अन्त भला सो सब भला किन्तु आप यहां क्या करने आए हैं तो नहां कोई उथल पुथल मचाने नारायने नारायने अरे मैं तो तुमसे मिलने आया हूँ ये नारग यहां क्या कर रहा है ये अपने दिवे चक्षों से मुझे पहचान सकता है हनुमान देवरिशी आप पिताश्री प्रणाम प्रणाम देवरिशी नारायन नारायन आनन सदे बना रहे के स्रीजी आपकस्मात आये हैं तो हमारे सवाकक्ष को भी अपने शुद्धिकर चरणों से पवित्र कीजिए अवशी अवशी नारायन नारायन आय देवरिशी ये नारायन तो ही जिवरा रहा है ये नारायन तो ही जिवरा रहा है अब क्यों करूँ जैनमकेश जैनमकेश ये नारायन तो ही जिवरा रहा है ये नारायन परना आज को भेक खुली जाता बल-बल-बल ! बल-बल-बल-बल ! बल-बल-बल ! क्या बल-बल-बल कर रहे हो उपाय सोच रहा हूं मा जिविका उपाय सोच रहा हूं ? यदी तुम पकड़ी गई होती बल-बल-बल-बल होता कुछ तो कवाय डूदना पड़ेगा बल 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 जब तक तुम सोचोगे ना हमारा भेग खुल जाएगा नारत की दृष्टी पड़ गई ना तो हमारा बल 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 ही हो जाएगा महरानी जी महरानी जी महराज ने आपको दर्बार में बुलाया है अच्छा सुनों जी महराज से कहना आप कि मैं कुल देवी के मंदर जा रहे हूँ बल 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 नारायन नारायन महराज की जै हो महराज महरानी कुल देवी के मंदर गई है अच्छा ठीक है अच्छा है खुल देवी की क्रिपा से तो सब मंगल ही मंगल होता है केस्टी जी आपके सुमेरू राज्य की सुख शान्ती से ही सब की शान्ती जुड़ी हूई है अर्थात? अर्थात आपको शान्ती और शक्ति पाने के लिए शक्ति देवी नवदुर्गा की फूजा अराधना करनी चाहिए जिस्ते सारे संसार में सुख शान्ती बनी रहे ना रायन जै हो जै हो देवर्शी उचित कह रहे हैं मैं भी महाराज को यही सुझाऊ देने आया था प्रणाम देवर्शी ना रायन ना रायन प्रणाम राजपुरोह जी सदा सुखी रहें महाराज प्राणाम राजपुरोह जी कल्यान हो आसन गरण कीजी राजपुरोहिट जी दुर्गा जी के बारे में तो सुना है किन्तु ये नौ दुर्गा जी कौन है ये देवी दुर्गा जी के ही नौ कल्यानकारी रूप है पुरोहिट जी तब तो आप मुझे विस्तार से बताईए ना नव दुर्गा जी के बारे में हनुमान, जब यहां दिव्य ज्ञान संपंध देवर्शी स्वयम उपस्थित हैं, तो इन से अधिक कौन बता पाएगा नवदूर्गा के बारे में? नार आयन, नार आयन देवर्शी? तो आप ही बताएए ना मुझे नवदूर्गा जी के बारे में? हनुमान को ये जानना और देवी की आरादना करनी चाहिए रावन ने अवश्य ही उत्पात मचाना शुरू कर दिया होगा अच्छा हनुमान जैसी प्रभू की इच्छा नारायन नारायन नो दुर्गा में प्रथम देवी है शेल पुत्री देवी सती ने देत्याक की पश्चाद परवत राज हिमान के घर उनर जनम लिया परवत राज की पुत्री होने के कारण वो पारवती और शेल पुत्री कहला है जिनका विवाद देवादी देव महादेव भगवान शिव के साथ ने देवी पारवती और भगवान शेव ये तो गनेशी के माता पिता है ना नारायन नारायन हाँ हनुमान इन्ही माता शैल पुतुई ने एक बार दिर्दाओं का गर्व भंग किया था वो कैसे देवर्शी मुझे आगनी देव के अलावा कोई नहीं आई संसार में मैं सब कुछ भस्म कर देता हूँ यहां तक कि लहो को भी द्रव में परवर्थित कर देता हूँ अगनी देव आप परवतों को हिला तक नहीं सकते और मैं भरुन देव क्रोधित होकर वर्शा करता हूँ तो परवतों को बहा ले जाता हूँ देखो मुझ देवराज इंद्र से शक्ति शाली पूरे ब्रह्मांड में और कोई नहीं मैं तुम सब देवताओं के रक्षा करता हूँ इसलिए तो मैं तुम्हारा राजा हूँ सुनिए आप में से कोई इस लकडी को उठा के मुझे दे सकता है हाँ हाँ मैं उठा देता हूँ ये ये उक्योने इलाए है क्या होँ नए उठा है अब आप ही उठा दीजिये आप ही आप ही आप ही आप ही आप ही ये लकडी इतने भारी भारी कहां है पुत्र मैं तो सिर्पर लिये जा रही हूँ अब आप उठा दीजिये हाँ हाँ अवश्य है इसमें कौन से बड़ी बात इसमें उठा करते हैं झाल झाल इतनी छोटी लकडी भी आप सब उठा नहीं पाए और बाते तो बहुत बड़ी-बड़ी कर रहे थे क्षमा करे माता आप साधारन स्त्री तो नहीं है हमें अभीमान हो गया था माता उसे ही तोड़ने आप अधारी है हमसे बहुत बड़ी भूल हो गई है माता अब अपने दर्शन देकर हमें क्रितार्थ करें तुम्हारा कल्यान पुदेवु व्रिशार उधाम शोल धरां शैल पुत्रिंग यशस्विनिय देवर्षी मैं साथ समझ गया आपने सूर्यदेव का अभिमान तोड़ने के लिए मुझे आकाश भल खाने भेजा था ना इस कथा से ये भी सीख मिलती है कि कभी अभिमान नहीं करना चाहिए हाँ हनुमान अब दुट्य दुर्गा की कथा सुनो इनका नाम रमचारिनी है शिप जी को पाने के लिए जब इनोंने ब्रमचारियों की भाती अठोर व्रत और सब आधी किये अब इने देवताओं ने ब्रमचारिनी नाम देदिया ओम नमाची वाई ओम नमाची वाई आप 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 दधाना कर पत्मा भ्यान अक्ष्यमाला कमंडलू सारी बाधाओं को हरने वाली देवी की पूजा करके सादक मन को स्वाधिष्ठान चक्र में केंद्रित कर लेता है इनकी सादना से त्याग सदाचात ये गुन सादक में स्वत ही आ जाते हैं हम फिर भगवान शिव का विवा देवी पार्वेती से हो गया ना यदी मन में एक लक्ष्य बना लिया तो उसके लिए सतत प्रयास करने पर वह लक्ष्य प्राप्त हो ही जाता है अब जित्य दुर्गा जी के बारे में मैं बताता हूं उनका नाम क्या था देवर्शी उनका नाम चंद्रगंटा है चंद्रगंटा देवी चंद्रगंटा तिंग पर सवारी करती है इनके मस्तक पर अर्द चंद्रविराजित है इसलिए इन्हें देवी चंद्रगंटा के नाम से जाना जाता है ये दस बुझाओं में त्रिशूल तलवार भरसा धनुष बान कमलपुष चलपात्र आदिल ये हैं जुझाओं इन्हें चंद्रगंटा देवियाई नमहा स्वाहा जुझाओं इन्हें देवी चंद्रगंटा का यग्या है। तो सर्वनाश हो जाएगा तुम्हारा कौन करेगा सर्वनाश तुम्हारी चंद्रगंटा देवी ए दंस्व कर दो इस यग्यवेदी को पिंडज प्रवरा रुढ़ा चंड को पास्त्र कैर्युता प्रसादं तनुते महियं चंद्रगंटे दिविश्रुता हाँ ऐसी ध्वनी से असूरों का अंथ होता है है ना देवर्शी मैंने भी दंब्रु की ध्वनी से उस चक्रा सुरकान किया था अच्छा ये बताओ पुत्रहनुमान इस कथा से तुम्हें क्या सीखने को मिला इससे ये ग्यात होता है कि घंटे दंब्रु शंक आदी की ध्वनियां पवित्र होती है ये आसुरी शक्तियों का नाश कर देती है तथा लोगों के कल्यान के लिए सदय अव्यूद के लिए तदपर रहना चाहिए देवी चंद्रगंटा की किरपा से सादक का मन मनिपूर चकर में प्रवेश करता है देवी चंद्रगंटा भक्तों के दुख और बाधाओं का हरन कर लेती हैं और अब तुम्हें चतुर्थ देवी कुष्मांडा देवी की महिमा जब प्रिष्टी नहीं हुई थी ये संचार नहीं था तब देवी कुष्मांडा रकट हुई थी जब प्रिष्मांडा देवी कुष्मांडा देवी नहीं कुष्मांडा देव्य ही नमा कुष्मांडा देव्य ही नमा कुष्मांड देव Además कुष्मांडी in SOL एक रिकूष्मांडा माता आप तो स्द्ढेव अपने भक्तों की रक्ष्या करती हैं माता नजाने मुझसे माता जो आप मुझे से रूट गई और मैं इस असाद्ध्य रोग से पिदेत हो गया हूं मा कि मैंने आपकी वर्षुं आपकी तबस्य की इमा कि एक दिन आप मुझे अ कृपा करेंगी मा और इसे असाद्ध्य रोग से मुक्ति पाँगा मा कृपा कीजिया मा कुष्मान्दा देविया नमा माता आपको कोटी-कोटी नमन्द आपको कोटी-कोटी नमन्द माते कुष्मान्दा माता की जय हो कुष्मान्दा माता की जय हो सिरासंपूड कलशं रुदिरापल में वचर दधाना हस्त पत्मा भ्यां कुष्मान्दा शुभदास तुमें कुष्मान्दा देवी की कृपा से सादक का मन अनाहा चक्र में प्रवेश करता है और अब देवी के पंचम कल्यान कारी रूप कंद माता की व्याख्या करूंगा कंद माता अपने भक्तों के दुख दूर करने के लिए सतेव सत्पर रहती है मैंने हर तरह से उप्चार करके देख लिया अब ईश्वर ही कोई शमतकार कर दे तो ठीक अन्यता अपने पुत्र का ध्यान रखिए ए भगवान ए इसकंद माता कितनी बरसों मैंने आपका तप किया तप जाकर मेरी गोधारी हुई यदि मेरे पुत्र को कुछ हो गया तो मैं भी यहीं बैठे बैठे अपने प्रान त्याग दूंगी माता वैद जी ने ये औशदी दी है उन्होंने कहा है इसे पिला कर देख लीजिए पुत्र मेरे लाल तुम स्वास्थ हो गए मेरा पुत्र किन्तु ये चमतकार कैसे हुआ वो माता जी कहा गई माता जी एक औशदी लेकर आई थी कह रही थी वैद जी ने भेजा है किन्तु वैद जी ने तो कहा था कोई उपचार नहीं है तब वो माता तो सुए माता जी आई थी सकंद माता हे मां मैं जानती हूं आप ही आई थी दर्शन दीजे मां दर्शन दीजे मां दर्शन दीजे सिंहासन गता नित्यम पदमा शृत कर द्वयार शुभदास्तु सदा देवि सकंद माता यशस्विनी जै माता दी सकंद माता की जै हो कंद माता की क्रिपा से सादक का मन विशुद्चकर में सित्थ होता है मांसिक शक्ती ही सची शक्ती है जब मन हार जाता है तो शरीर भी हार जाता है आप सत्य कह रहे हैं देवर्शी, आप कौन सी देवी है, मुझे सभी देवियों के बारे में जानना है नारायन, नारायन धैरे धरो हनुमान, खश्टम देवी है, कातियायनी देवी अब इनके अवतार की कथा सुनो कातियायनी देवी मुर्क साधुओं, बंद करो ये सब महिसा सुर्गक्षेत्र में कोई भी पूजा अर्चना नहीं होगी देवी देवताओं की, तुम्हारे देवता हम है मारो महिशा सुर्ग, छोड़ दो इन साधुओं को सिंग पे सवार, तु इन्हें बचाने आई है असुरों, इसे भी बंदी बना लो यो यो करें.. करें करें प्र्यापन TSबफंदब करें रफ चंद्रहा सोच वलकरा शार्दुलवर वाहना काथ्यायनी शुबंदध्या देवे दानव गाते नी जय माता दी जय माता दी अरे वाह शक्ति स्वरूपा देवी ने असूरों का अंत किया इससे यही सीख मिलती है लोगों का कल्यान ही धर्म है वसुदेव कुटूम्बुकंब महिश असूर मर्दिनी की जय महिश असूर मर्दिनी की जय आगे सुनो हनुमान जी इनकी कृपा से सादक का मन आग्या चक्र में सित्थ हो जाता है अब सुनाता हूँ सब्सक्तम ज़ी काल रात्री की महीमा नान से ही ये पह उत्पन करने वाली लगती है इनके दर्शन और भी बहबीत करने वाले हैं बस कि ये महाशुक दायक है इसलिए इन्हें शुभंकरी के नाम से भी जाना जाता है शुभंकरी इनकी कृपा से सादक का मन शत्रेसर चक्र में सित्थ होता है इनकी सवारी गर्तब है इनके नाम स्मरन मात्र से भूत, प्रेत, आधी बादाएं नश्ट हो जाती है गुरु देव, ये तो भूत, प्रेत, हुद पन्न हो रहे हैं भैभीत होने की आवश्चकता नहीं है शिश्यों भूत, प्रेत, हमारा कोई अहित नहीं कर सकते हम देवी कालरात्री की प्रसन्नता के लिए ये यग्य कर रहे हैं ओम कालरात्री देव्याई नम, ओम कालरात्री देव्याई नम स्वाहा हे मा कालरात्री रक्षा कीजे हम देव्याई ओम। झालरात्री देव्याई झाल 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 जन्चहा सोच मलकरा शार्दुलवर वाहना काध्यायनी शुबंदध्या देवे दानवघा तेवी